शस्त्र इस आत्मा को काट नहीं सकते, अग्नि इसको जला नहीं सकती, जल गीला नहीं कर सकता, वायु सुखा नहीं सकती। कैसे पहुँचे आत्मा तक? कुछ ऐसा होना चाहिए अपने पास भी। शस्त्र जिसे काट नहीं सकते, आग जिसे जला नहीं सकते। जब चोट लगे तो भीतर ही गूंज उठे, नैनम छिदन्ति शस्त्राणि, नैनम दहति पावक।
आचार्य जी, मैं आईआईटी कानपुर से हूँ और जीवन के प्रति एक तर्कवादी रवैया रखता हूँ, चीज़ों को समझने की कोशिश करता हूँ। आपको सुनता हूँ और आपका बहुत सम्मान करता हूँ। मेरे कुछ मित्र भी हैं जो आपको सुनते हैं और और भी आपको सुनने वाले हैं जो कमेंट इत्यादि में लिखते हैं। बहुत ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि उनको आप में कुछ दिव्य रोशनी वगैरह दिखाई देती है। मुझे नहीं दिखती। क्या इसका मतलब ये है कि मुझमें कोई कमी है? क्या मैं आपको ठीक से देख नहीं पा रहा हूँ?
तुम में कोई कमी नहीं है, तुम बिल्कुल ठीक हो। मुझे उन लोगों से ताज्जुब है जिन्हें दिव्य रोशनी दिखती है। उन्हें कहाँ और कौन सी रोशनी दिख गई मुझे कभी समझ आया नहीं। मैं तो जब भी अपने आप को देखता हूँ बाहर के आईने में या अंदर के दर्पण में, मुझे तो कोई दिव्य रोशनी दिखाई देती नहीं। हम्म? जो देख रहे हैं उनकी महानता है कि उनको दिख रही है। हम्म।
तो क्या इसका यह तात्पर्य है कि एनलाइटेंड नहीं है आप?
मैंने कब कह दिया कि एनलाइटनमेंट जैसा कुछ होता भी है? मैं तो सौ टका अनएनलाइटेंड हूँ हूँ भी और आजन्म रहूँगा भी। कोई ऐसी चीज होती जो पाने की थी तो भाई कुछ संभावना बनती भी कि क्या पता वो घटना घटी जाए, क्या पता वो हमारे बिना चाहे ही घट जाए अकस्मात। यहाँ तो जो बात है वो बिल्कुल कपोल कल्पना, दिवा स्वप्न है, आकाश महल है, वो हो कहाँ से जाएगा? तुम्हें शक है कि मैं एनलाइटेंड नहीं हूं? मुझे पूरा भरोसा है। हम्म? और अगर सुनते हो मुझे और आईआईटी से हो तो बुद्धि का भी कुछ स्तर रखते ही होगे, तो भाई उन लोगों से बच के रहना जो स्वघोषित एनलाइटेंड लोग हैं। देखो दो तरह के होते हैं, एक तो वो जिनके गुजर जाने के बाद पीछे से उनके चेले चपाटे भक्त लोग घोषणा कर देते हैं कि हमारे गुरुजी हाँ एनलाइटेंड थे, मुक्त पुरुष थे। एक तो वो होते हैं। अब ये तो चेलों की साजिश है। हम्म इसमें उनका कोई योगदान नहीं जो अपना जीवन जी गए, तो उनका ठीक है। हम्म जिनको मैं सबसे ज़्यादा मानता हूँ कबीर साहब, उन्होंने कभी खुद नहीं कहा कि वो एनलाइटेंड हैं या फलाने दिन उनको मोक्ष मिला था इत्यादि इत्यादि, कुछ नहीं, कभी नहीं। सीधे साधे सरल इंसान थे और इसीलिए मुझे प्यार है उनसे, क्योंकि सरल इंसान थे, इंसान, न परमात्मा न परमेश्वर, एक आला इंसान, बहुत प्यारे जीव। और दूसरे तरीके के लोग वो होते हैं जो अपने ही मुंह से घोषणा कर देते हैं कि मेरा हो गया, अभी अभी हुआ है, ताजा ताजा, क्या वो निकल पड़ी। किसी का पहाड़ पे चढ़ के होता है, किसी का पेड़ पे चढ़ के होता है, किसी का अपने ही ऊपर चढ़ के हो जाता है, किसी का कहीं से गिर के होता है। और बड़ी बड़ी जादूगरी बताते हैं, कहीं ऐसा हुआ वैसा हुआ, मुंह खोला तो मुंह से कमल निकल पड़ा, हाँ हमने पानी में झांका तो हमें अपना चेहरा ही नहीं दिखाई दिया। ये सब ज्यादातर भांग गांजे के लक्षण हैं, ये एनलाइटनमेंट के नहीं लक्षण है। हम्म कहीं गए थे हम, वो पहाड़ पे चढ़े हुए थे, अचानक हमें लगा कि हम अपने शरीर से बाहर निकल गए हैं, हम इधर उधर घूमने लगे। बढ़िया है, कौन से ब्रांड की थी? हम्म? तो मेरी प्रार्थना है कि वो दिन कभी ना आए कि मुझे इस तरह की कोई घोषणा करनी पड़े। जैसे तुम हो, तुम्हारी ही तरह आदमी हूँ, जैसे आप सब लोग हैं, आप ही की तरह मानवीय जीवन है, और जितनी मानवीय कमजोरियां होती हैं वो भी मुझ में हैं। एनलाइटेंड का तो मतलब होता है जैसे कोई अंतिम बिंदु आ गया, अरे कोई अंतिम बिंदु नहीं आ गया, संघर्ष में हूँ, आप ही के साथ संघर्ष कर रहा हूँ, कुछ अपने लिए कुछ आपके लिए, कोई आखिरी विजय मिल नहीं गई है।
कोई नतीजा भी पता नहीं है कि महापुरुष हैं, अवतार हैं, महान हैं, पता नहीं क्या है, तो इनको तो जीत मिलेगी ही मिलेगी, ऐसा कुछ तय भी नहीं है, कुछ एनलाइटनमेंट वगैरह कुछ नहीं। इंसान की तरह देखो, इंसान की तरह बात करो, इंसान की तरह बात सुनो। ठीक है, थोड़ा सा ऊपर बैठ गया हूँ ताकि आप सब लोग देख लें मुझे, वरना ऊपर बैठने का भी वैसे कोई कारण इत्यादि नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि यहाँ जो बातचीत हो रही है वो एक तरफा है कि आपको ही मुझसे सीखना है, आपको पता नहीं पता है कि नहीं, लेकिन मैं जिससे मिलता हूँ सर झुका करके स्वयं भी उससे सीखता हूँ, खूब सीखता हूँ। कितनी बार तो प्रश्न करता हूँ उसे सीखा है। हम्म? था ना आज अवधूत गीता में, इससे सीखा, उससे सीखा, ऐसे सीखा, कितनी प्यारी बात है, जो ही सामने उसी से सीखा। तो वैसा ही चल रहा है। हाँ, इतना ज़रूर है कि ज़िंदगी समर्पित करी है चूँकि बोध को ही, तो आम आदमी ने जितना पढ़ा होता है बोध साहित्य उससे थोड़ा ज़्यादा पढ़ा है। आम आदमी की दर्शन पर जितनी पकड़ होती है उससे ज़्यादा है, क्योंकि भाई वो क्षेत्र है ना मेरा, समय लगाया है उस पर, श्रम करा है, अभी भी करता रहता हूँ, यही मेरा काम है, पढ़ना पढ़ाना। ठीक है, तो उस मामले में हो सकता है कि ज़्यादातर लोगों से मैं थोड़ा सा आगे हूँ, उसके अलावा कुछ नहीं। हम्म? जब किसी को बना दोगे ना कि उसका अब बिल्कुल उद्बोधन हो गया है, एनलाइटनमेंट, तो तुम उसके प्रति बड़े क्रूर हो जाओगे। ये बात अजीब लगेगी पर समझना, बहुत क्रूर हो जाओगे, क्योंकि अब तुम उसमें एक बहुत विचित्र तरह का परफेक्शन देखना चाहोगे, चाहोगे ना, है ना भाई? वो क्या है? वो एनलाइटेंड है, तो तुम्हें अब उसमें क्या चाहिए? परफेक्शन। अब तुमने उस आदमी को मजबूर कर दिया है कि वो नौटंकी करे, क्योंकि आदमी तो आदमी है, हाड़ मांस का पुतला वो कहां से परफेक्ट हो जाएगा भाई? पर तुमने उसको क्या कर दिया? तुमने उसको बिल्कुल आसमान वाले सिंहासन में बैठा दिया। अब वो भी पता नहीं क्या उसको बुद्धि फिरी थी कि वो चढ़ के बैठ भी गया पगला।
अब तुमने जो मन में एक छवि बना रखी है कि एनलाइटेंड आदमी ऐसा होता है, तुम मुझसे कहोगे तू वैसे ही आचरण कर, कहा कि तू तो एनलाइटेंड है ना, और वो करेगा भी। ये बिल्कुल परस्पर क्रूरता का खेल है। वो नाटक करके तुमको बेवकूफ बना रहा है और तुमने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी है। तुमने कह दिया अब तू आम आदमी नहीं रहा, तो अब तुझे बिल्कुल एक खास आदमी की तरह व्यवहार करना है। क्या करना है कि डकार भी आए तो डकार को भी इस तरह से प्रशिक्षित कर कि ओम निकले। कहे महाराज जी डकार में भी ओम मारते हैं। अरे डकार तो डकार है, पर यह बात बड़ी अजीब लगती है ना सुनने में कि बुद्ध को मोक्ष हुआ, निर्वाण, और डकार मार दी। कहीं ये तो जमी ही नहीं बात, और देवता पुष्प बरसा रहे हैं और ये डकार मार रहे हैं, पात दिया, अजीब हो गया। कभी सुना है कोई इस तरह कोई कहानी है कि कोई एनलाइटेंड आदमी जा रहा था पातते हुए और नहीं, सोचो तो सही ना, इस बात का मनोविज्ञान पकड़ो। ऐसा क्यों होता है कि मैं नहीं कह रहा हूं कि दिखाया जाए कि जिनको हम एनलाइटेंड मानते हैं वो भोग में लिप्त हैं। भोग में चलो नहीं लिप्त हैं, पर डकारना पादना तो चलेगा ना। वो सब बातें भी तुम उनसे छीन लेते हो। तुम कहते हो तुम्हें यह भी हक नहीं है। भाई मुझे मेरा हक बचा के रखने दो, मैं जीना चाहता हूं, मैं आम इंसान हूं। हम्म और मेरी किसी के साथ कोई स्वांग करने में कोई रुचि नहीं है। ऑथेंटिसिटी, ईमानदारी मुझे बहुत प्यारी है। मैं नहीं चाहता कि मुझे सोच सोच के बोलना पड़े आपके साथ। और मैं साफ बहाव में, खुले दिल से, बिल्कुल निर्भीक तभी बोल पाऊंगा जब मैं आपकी दी हुई छवि का बोझ अपने सर पे नहीं रखे हुए हूं। अगर मुझे बार बार यही सोचना पड़ रहा है कि लोगों की नज़र में तो मैं एनलाइटेंड हूं, तो फिर तो मैं साफ सपाट और खुली बात बोल चुका, फिर तो हो गया, फिर तो मुझे वही सब बोलना पड़ेगा जो आप मुझसे बुलवाना चाहते हैं, फिर तो मैं आपका गुलाम हो गया ना। नहीं, ऐसे नहीं। हम्म आपको सलाह भी इसीलिए दे पाता हूं क्योंकि वो सब अनुभव जिनसे आप गुजर रहे हैं, मैं भी उनसे न सिर्फ गुजरा हूं बल्कि आज भी गुजर रहा हूं। और अगर मैं उनसे नहीं गुजर रहा हूं तो मुझे बताओ मैं आपके अनुभव समझूंगा कैसे? बोलो। फिर तो आप जो बातें लेके आओगे मैं कहूंगा बच्चा मिथ्या मिथ्या। वो चाहते हो कि हर बात को बोल दूं मिथ्या? कहो। और बातें तो सब दुनियादारी की लेके आते हो।
ठीक है? बोल भी इसीलिए पाता हूं क्योंकि वो सब कष्ट अनुभव करे हैं जो आप करते हैं। उन सब जालों को, उन भ्रमों को जानता हूं जिसमें आप फंसते हैं, इसलिए सलाह भी दे पाता हूं। हम्म?